Hello everyone, welcome to our channel Udaan Sapno ki। आज हम करेंगे Class 10th की साइंस की worksheet, worksheet number 79, जो कि आपकी डेट 29 जनवरी की है। एसिड्स, बेस एंड सॉल्ट्स के बारे में हम पढ़ते आ रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे assertion and reason type of questions. ये आपके एग्जाम में आते हैं और हमने लास्ट वर्कशीट में एक ऐसा एग्जाम्पल किया है। क्या करना होता है इसमें, two statement are given in this type of question. दो स्टेटमेंट दी होती है, एक को हम कहते हैं असर्शन और दूसरे को हम कहते हैं reason. Select the correct answer to the following this questions from code A B C D. तो देखिए इसमें आपको क्या करना होता है। देखिए जैसे असर्शन दिया है, ये रीज़न दिया है। असर्शन का मतलब क्या होता है, सिंपल स्टेटमेंट दे रखी है, फैक्ट और opinion but not necessity necessary true, यानी कि एक फैक्ट दे रखा है, एक लाइन दे रखी होती है जो कि सच हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। रीज़न, इसका फिर एक रीज़न दिया होता है। A statement suppose to justify the assertion, यानी कि इसको जस्टिफाई करने के लिए एक आंसर दिया होता है, बट not necessary true. तो मतलब ऐसा भी हो सकता है कि वो रीज़न सही हो और ऐसा भी हो सकता है वो रीज़न सही नहीं हो। तो आपको क्या करना है, ए आंसर कब देना है, both A and R are true and R is correct explanation of the assertion, यानी कि ए तो सही है और बी भी सही है, इसका जो रीज़न दिया है वो भी सही है और इसकी जो एक्सप्लेनेशन हमें दी हुई है वो भी बिल्कुल सही है। बी आंसर कब देना है, when both A and R are true but R is not corrective explanation of assertion, यानी कि ये तो सही है, ये भी सही है, लेकिन जो इसकी एक्सप्लेनेशन है वो सही नहीं है। ठीक है, तो हम बी आंसर करेंगे। सी कब करेंगे, जब ए ट्रू होगा और बी गलत होगा। और डी कब करेंगे, जब ए गलत होगा और रीज़न जो है उसका सही होगा। ठीक है, तो ए बी सी डी, जहाँ भी मैं ए बोलूँगी आपको ये पूरी लाइन लिखनी है, जब बी बोलूँगी तो आपको ये पूरी लाइन लिखनी है। चलिए एग्जाम्पल दिया हुआ है, एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। असर्शन क्या है, the waste from a paper factory contain a high amount of hydrochloric acid. H C L है बहुत ज़्यादा, एक पेपर की फैक्ट्री है उसमें से वेस्ट प्रोडक्ट निकल रहा है जिसमें एच सी एल बहुत ज़्यादा है। We should treat the waste with a strong base before disposal to make it safe. अब असर्शन क्या कह रहा है, वो कह रहे हैं कि उसको डिस्पोज करने से पहले हमें उसकी, अ, उसको ट्रीट करना चाहिए एक स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, क्योंकि ये एसिड है, है ना भाई। तो इसका रीज़न क्या दे रखा है, treating it with sodium hydroxide neutralise the effect of acid. अब देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि एन ए ओ एच, ये क्या है, बेस है, और ये क्या है, एसिड है। तो ये भी सही दे रखा है इन्होंने, एक्सप्लेन भी सही कर रखा है, दोनों चीज़ें सही हैं। तो correct answer is A, both A and R are true and R is correct explanation of this assertion. ठीक है, अब देखिए जस्टिफाई भी कर रखा है इन्होंने, क्या कर रखा है, हाइड्रोजन क्लोराइड क्लोराइड यानी कि एच सी एल और hydrochloric acid when added in water ionized forming a hydrogen ion और क्लोराइड आयन, इसको अलग अलग हो जाते हैं। Thus it is acidic and can be neutralize by an action of base, base के साथ रिएक्ट कर सकती है। Since hydrochloric acid is strong acid, acid है, it can be neutralize by reacting with a strong base. Strong acid है तो भाई स्ट्रॉन्ग बेस के साथ इसकी रिएक्शन कराएंगे। एच सी एल क्या हो गया एसिड, और एन ओ एच क्या हो गया बेस हो गया, तो ये मिलके क्या बना देता है N A C L, salt बना देता है और वाटर बना देता है। चलिए now practice this questions. देखिए फर्स्ट देखते हैं क्या असर्शन दे रखा है, the acid must always be added slowly to water with constant stirring. तो ये बिल्कुल सही दिया हुआ है कि जो एसिड है जो हम मिलाते हैं पानी के साथ वो धीरे धीरे हिला के मिलाने चाहिए। इसका रीज़न क्या दे रखा है, the process of dissolving an acid in water is highly exothermic. Exothermic का मतलब कि जब हम उसको मिलाते हैं तो हीट इवॉल्व होती है, ठीक है, हीट निकलती है, तो इसलिए एक्सोथर्मिक, तो एक्सोथर्मिक का मतलब होता है हीट निकलना। तो ये सही कह रहे हैं, रीज़न भी हमारा बिल्कुल सही है, तो ए भी सही है हमारा और इसका जो रीज़न है वो भी सही है और उसकी एक्सप्लेनेशन भी सही है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, तो दोनों ठीक है, तो हमारा उसमें ऑप्शन क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक है। असर्शन सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, calcium oxide is a base but not an alkali. ये भी ठीक है भाई, कैल्शियम ऑक्साइड जो है वो बेस है, ये ठीक बोला है। इसका रीज़न क्या बोला है, calcium oxide is insoluble in water, ये गलत बोला है इन्होंने। जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है वो सॉल्युबल होता है, वाटर में घुल जाता है, तो ये गलत है। तो यहाँ पे जब फर्स्ट सही है और सेकंड वाला गलत है तो हमारा क्या ऑप्शन था, C, A is true but R is false. तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, यानी कि इसमें ए और इसमें आपका सी। थर्ड देख लेते हैं, there is no change in the colour of litmus paper when brought in contact with distil water. ये बिल्कुल सही बोला गया है कि जब हम डिस्टिल वाटर के कॉन्टैक्ट में लिटमस पेपर को लाते हैं तो उसका कोई कलर चेंज नहीं होता है। भाई क्यों नहीं होता है, क्योंकि वो न्यूट्रल होता है, उसका पी एच सेवन होता है। अब इसका रीज़न क्या दे रखा है, रीज़न दे रखा है कि जो लिटमस पेपर है use to find whether a solution is acidic और बेसिक। तो ये कह रहे हैं कि लिटमस पेपर जो है उसका यूज़ होता है ये जानने के लिए कि वो एसिडिक है सॉल्यूशन या बेसिक है, ठीक है, लेकिन इन्होंने सही एक्सप्लेनेशन नहीं दी है। इसमें इन्हें न्यूट्रल के बारे में भी तो बताना चाहिए कि भाई न्यूट्रल का भी बताता है, तो सही तो है पर एक्सप्लेनेशन सही नहीं है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन आएगा, बी ऑप्शन आएगा, ठीक है। Both A and A are true but R is not correct explanation, तो इसमें आपका आ जाएगा बी, यानी कि आपके फर्स्ट का आंसर आएगा ए, सेकंड का आंसर आएगा सी और थर्ड का आंसर आएगा बी और ई, ठीक है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, H N O three is a strong acid, ठीक है स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये ठीक बोला है। रीज़न क्या दिया हुआ है, a strong acid dissociate completely और ऑलमोस्ट कम्प्लीटली इन वाटर। कह रहे हैं कि जो एसिड होता है वो वाटर में डिसोसिएट हो जाता है, तो ये बिल्कुल सही है आपका, दोनों ही सही है, तो इसमें भी आपका क्या आंसर आ जाएगा, ए आ जाएगा।
फिफ्थ देखते हैं, असर्शन क्या है, salts are the product of an acid base reaction. ये बिल्कुल ठीक है, जब एसिड और बेस की रिएक्शन होती है तो सॉल्ट हमारा प्रोड्यूस होता है। अभी हमने ऊपर जो एक एग्जांपल था उसमें भी देखा। रीज़न क्या दे रखा है, सेल्ट सॉल्ट में भी एसिडिक और बेसिक। तो जो सॉल्ट होता है भाई ये गलत दे रखा है, वो तो ना एसिडिक होता है ना बेसिक होता है, न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, आ, कौन सा ऑप्शन आएगा, I think B आएगा, नहीं सॉरी सी आएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आएगा। इसके बाद सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, असर्शन क्या दिया है, on adding H two S O four to water the resulting aqueous solution get corrosive. Corrosive हो जाता है, कोरोसिव आपको पता है लाइक जंग लगता है टाइप में। रीज़न क्या दिया हुआ है इसका, hydronium ion are responsible for corrosive reaction action. तो ये बिल्कुल सही है, हाइड्रोनियम आयन की वजह से कोरोसिव एक्शन होता है। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, दोनों ठीक है, एक्सप्लेनेशन भी सही है। तो इसका आंसर आएगा आपका ए। क्लियर है। लेकिन आप ए बी सी डी मत लिख दीजिएगा, ऊपर जो एग्जाम्पल में लिखा है पूरी लाइन लिखनी पड़ेगी, A C B A C A, ठीक है। मतलब आपको ये लिखना पड़ेगा, ए जब आप लिखेंगे तो ए के साथ में आपको ये पूरी लाइन लिखनी होगी। ये देखिए ये पूरी लाइन आपको लिखनी होगी। ए लिखेंगे तो इसके साथ ये पूरी लाइन लिखेंगे, बी के साथ पूरी लाइन, सी के साथ पूरी लाइन। तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.